हमीरपुर जिले की पुलिस ने एक ऐसे गिरोह को पकड़ा है जो रिटायर्ड और बुजुर्ग सरकारी कर्मचारियों को अपने जाल में फंसाकर उनका अश्लील वीडियो बनाकर लाखों की अवैध वसूली करते थे। अपर पुलिस अधीक्षक ने आज प्रेस वार्ता में एक युवक युवती को पेश कर इस गिरोह का खुलासा किया है। इनके कब्जे से 2 मोबाइल फोन, 15 सिम कार्ड और 1.5 लाख रुपए नकद बरामद किए गए हैं। दोनों युवक युवती पति पत्नी हैं जो इससे पहले भी ब्लैकमेलिंग के धंधे में जेल जा चुके हैं। पुलिस हिरासत में खड़े यह वो चालबाज युवक युवती हैं जो लोगों को अपने जाल में फंसाकर उनका अश्लील वीडियो बनाकर ब्लैकमेल कर लाखों रुपया वसूल करते थे। पुलिस ने इस गिरोह को दोबारा गिरफ्तार कर इनके कब्जे से वसूली गई रकम और मोबाइल सहित 15 सिम भी बरामद किए हैं। आज पकड़े गए इस युवक युवती के गिरोह ने PWD के रिटायर्ड कर्मी इस्लाम को अपने जाल में फंसाकर उनका अश्लील वीडियो बना लिया था और फिर उनको ब्लैकमेल कर करीब 19 लाख रुपए वसूल किए थे। पीड़ित इस्लाम की शिकायत पर पुलिस ने जाल बिछाकर इस ब्लैकमेलर पति पत्नी को गिरफ्तार कर लिया है। हमीरपुर जिले के सुमेरपुर थाना के एक गांव के रहने वाले संजय निषाद और सोमवती मील कर सेक्स रैकेट चलाकर लोगों को अपने जाल में फंसाकर उनका अश्लील वीडियो बनाकर लाखों की अवैध वसूली करने के धंधे में लिप्त थे। उन्होंने इस बार PWD के रिटायर्ड कर्मी मोहम्मद इस्लाम को अपना शिकार बनाकर उनका अश्लील वीडियो बनाकर उनसे करीब 19 लाख रुपए वसूल कर लिए थे। इस अवैध वसूली से परेशान होकर इस्लाम ने पुलिस में शिकायत की थी, जिस पर सुमेरपुर थाने की पुलिस ने इस गिरोह के युवक और युवती को गिरफ्तार कर अवैध वसूली में लिप्त इस सेक्स रैकेट का भंडाफोड़ कर दोनों को गिरफ्तार कर लिया है। आपको बता दें कि अश्लील वीडियो बनाकर ब्लैकमेल कर लाखों की वसूली करने वाला यह गिरोह इससे पहले भी रोडवेज कर्मी तारिक हुसैन की भी अश्लील वीडियो बनाकर 8 लाख रुपए वसूल करने के जुर्म में जेल जा चुके हैं। हमीरपुर से संवाददाता अमित मिश्रा की रिपोर्ट।
मेरा नाम इस्लाम अहमद है।
क्या हुआ है आपके साथ में?
मेरे साथ क्या नाम भरुआ में से एक फ़ोन आया है लेडीज़ का कि मुझे RD खुलवाना है। तो मैंने कहा कि मेरे पास टाइम नहीं है और मैं नहीं आ सकता हूँ। उसने कई बार फ़ोन किया, मेरे उसके ज़्यादा अनुरोध करने पर मैं उसकी बताए हुए लोकेशन के आधार पर मैं भरुआ पहुँच गया। और वहाँ पहुँच कर हम गर्मी का टाइम था, उसने मुझे ठंडा पिलाया। उसमें कुछ नशीला पदार्थ था जिसकी वजह से मैं बेहोश हो गया। बेहोश होने के बाद फिर उसने मेरे ATM card और मोबाइल और सब मेरे छुड़ा लिए और और मेरी अश्लील फोटो बनाई उसके सहयोगी साथी के साथ मिलकर। और इसके बाद उसने मेरे रात भर मुझे बंद रखा है और सुबह सुबह उठते ही मुझे ATM, मेरा ज़बरदस्ती उसके ATM number ले लिया और उसमें से पैसे ATM से निकाल कर।
घटना आपने लगभग 1.5 साल की हो गई, आपसे कितना रुपया ये लोग ऐंठ चुके?
जी अभी तक ये 19 लाख 19.5 लाख करीब ले चुके हैं।
फिर आपने क्या शिकायत की?
हमने बहुत जब हम बर्दाश्त से बाहर हो गए हमारे, और तो हम इसके मोबाइल बंद करके मैं कानपुर चला गया हूँ और मैं आत्महत्या करने की सोच रहा था। मेरी मिसेस कानपुर वगैरह पढ़ती हैं, बच्चे पढ़ते हैं, कानपुर में रहते हैं। तो उन्होंने फिर जब हम आत्महत्या करने की कोशिश कर रहे तो उन्होंने हमारे रिश्तेदारों को, भाइयों को फ़ोन किया। फिर जब मैं परेशान हो गया तो मेरे सभी भाई वगैरह और रिश्तेदार मिलकर पुलिस के यहाँ थाने गए, थाने में रिपोर्ट कराई पुलिस के सहयोग से, और से हमने उन्होंने शिकायत की, पुलिस को शिकायत की। पुलिस ने बहुत मदद की और उसके माल उसने 2-2.5 लाख रुपए बरामद किए पुलिस की मदद से।
आपने 2.5 लाख दिए थे जाकर?
जी हम लोग 2.5 लाख देने गए वहाँ और उसको दिए, और देने के जैसे ही दिए तो पुलिस ने उनको गिरफ्तार किया है।
ये एक इस्लाम अहमद हैं जिन्होंने एक शिकायत दर्ज कराई थाना सुमेरपुर में कि उनसे कुछ लोग 2 वर्ष पहले करीब करीब 20 लाख रुपए के आसपास ले लिए थे, ये कह के कि उनके साथ एक अश्लील वीडियो बनाई गई है, जिसी आधार पर लोग धमकी भी देते रहे। तो उसी सूचना पर उन्होंने थाना सुमेरपुर में एक सूचना दी, इसी के आधार पर कि पुनः जेल से छूटने के बाद एक संजय निषाद नाम का अपराधी है, वो पुनः 1.5 लाख रुपए की मांग किया। इसी क्रम में उन्होंने थाना सुमेरपुर सूचना दिया और मौके पर जाके उनको उनकी एक कथित प्रेमिका है उनके साथ पकड़ा गया है। ये इसके पहले भी 8-9 महीने पहले मौदहा में एक व्यक्ति से 8-9 लाख रुपए ये कथित इसी तरह वीडियो क्लिपिंग के माध्यम से ये लोग ऐठे थे, जिसमें पुलिस ने गिरफ्तार करके इन लोगों को जेल भेजा गया था और इनके खिलाफ गैंगस्टर का मुकदमा भी पंजीकृत किया गया था। आज पुनः जब ये जेल से छूटे लोग, कुछ देर पहले दोनों लोगों की जेल से रिहाई हुई थी, उसी क्रम में ये आए हैं और पुनः ये उसी वीडियो क्लिपिंग के आधार पर पुनः जो 2 साल पहले बनाया था इन्होंने कथित रूप से, उसी के आधार पर पुनः पैसा लेने का प्रयास किए थे। इसी क्रम में ये पकड़े गए हैं। मुकदमा पंजीकृत कर जेल भेजा जा रहा है और इनके और भी जो कारनामे हैं अभी इसकी जांच कराई जा रही है कि ऐसे इन्होंने कितने लोगों को इन्होंने कथित वीडियो बना के पैसे ऐठे हैं, इसकी जांच हम लोग कर रहे हैं। आगे इनके खिलाफ गैंगस्टर की कार्रवाई भी हम लोग भविष्य में कराएंगे।
सर, कौन से विभाग का अधिकारी था कि किससे पैसा वसूल रहे थे?
जैसे पहले एक नगर पालिका का कर्मचारी था जो मौधा में पकड़ा गया था, जो मौधा में जिसे लोग पैसा लिए थे। इस बार ये रिटायर किसी PWD के कर्मचारी बताए जाते हैं। ये बेसिकली ये रिटायर कर्मचारियों से ही ये कथित तौर पे किसी न किसी बहाने नशीला पदार्थ खिलाने के बहाने खिलाकर या जैसे भी हो, ये फर्जी वीडियो क्लिपिंग बनाते थे और पैसा ऐंठते थे। अब और कितने केस हैं इसकी जानकारी हम लोग कर रहे हैं।
सर, क्या क्या मिला है इनके पास से?
इनके पास से मिला है 2 मोबाइल मिले हैं, 15 सिम कार्ड मिले हैं और 1.5 लाख रुपए जो कथित रूप से ये धमकी दे के ये मांगे थे वो मौके से बरामद हुआ है।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।